नमस्कार दोस्तों, KS Field पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं भारत सरकार की एक ऐसी योजना की जो कि इस साल भारत के अंदर लागू होने जा रही है। यानी कि दोस्तों, इस साल जो है भारत सरकार एक नया, बिल्कुल नया जो है तरीका लेकर आई है, जहां पर ऐसे वाहन जैसे कि पेट्रोल की गाड़ियां या डीजल की गाड़ी जिनका रजिस्ट्रेशन दोस्तों रद्द हो चुका है, या आप ये कह सकते हैं जो कि 15 साल से पुरानी गाड़ी है, तो ऐसी गाड़ियों को सड़क पर दौड़ाने की जो तैयारी है दोस्तों भारत सरकार ने कर ली है। जैसे कि आप टाइटल में देख सकते हो कि सरकार अब रोड पर चलवाएगी रजिस्ट्रेशन फेल गाड़ियां, तो ये बात बिल्कुल सत्य है दोस्तों। आने वाले 4-5 महीने के अंदर जो है आपको ये जो खबर है सत्य होती देखने को मिलने वाली है। भारत सरकार की सबसे पहले जो ये पहल है दोस्तों वो दिल्ली में लागू होने वाली है, क्योंकि भारत सरकार को पता है और आपको भी पता होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि दिल्ली के अंदर आप अगर डीजल गाड़ी है तो 10 साल से पुरानी और पेट्रोल गाड़ी है तो 15 साल से पुरानी होने पर आप नहीं चला सकते हैं। ऐसे में दिल्ली के अंदर कहा जाता है कि कम से कम 10 से 15 लाख ऐसी गाड़ियां हैं जो कि जिनका रजिस्ट्रेशन खत्म हो चुका है, और ऐसी कंडीशन में दोस्तों जिनका रजिस्ट्रेशन फेल हो चुका है, खत्म हो चुका है, उन गाड़ियों को जो है भारत सरकार द्वारा से दिल्ली की सड़कों पर चलाने की तैयारी में है। ऐसे में भारत सरकार ने एक कंपनी को जो है कॉन्ट्रैक्ट दिया है कि आप जल्द से जल्द एक ऐसा तरीका लेकर आएं, एक ऐसी किट बनाएं जिसके माध्यम से जो है जो पुरानी गाड़ियां हैं दिल्ली के साथ साथ पूरे भारत के अंदर जिनका रजिस्ट्रेशन फेल है, जो कि अब बेकार हो चुकी हैं, उनका इस्तेमाल नहीं हो सकता है। ऐसे में क्योंकि वो प्रदूषण बहुत ज़्यादा फैला रही हैं और उनके रजिस्ट्रेशन फेल कर दिए गए हैं, ऐसे में आप कोई ऐसी तकनीक अपनाएं, एक ऐसी तकनीक बनाएं जिसके माध्यम से जो है जो कि ऐसी गाड़ी है जिनकी कंडीशन ठीक है, उनके मालिक जो हैं उन गाड़ियों को बेचना नहीं चाहते हैं। आपके पास भी हो सकता है कोई ऐसी गाड़ी हो जो कि 10-15 साल पुरानी हो, देखने में बिल्कुल कंडीशन बहुत अच्छी लगती होगी, कहीं ना कहीं सिर्फ और सिर्फ वो कागजों के आधार पर पुरानी है, इसलिए जो है अब सड़क पर नहीं चल सकती है। अगर आप सड़क पर चलाएंगे तो आपका चालान काट दिया जाएगा। ऐसे में दोस्तों सरकार के सामने एक बहुत बड़ी चिंता थी कि भारत के अंदर जहां पर इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, घर में एक एक चार के साथ साथ चार चार गाड़ियां खड़ी हुई हैं, जो गाड़ी पुरानी हो चुकी है उनको सड़कों पर कैसे दौड़ाया जाए और सड़कों के साथ साथ वो प्रदूषण भी ना करें और उसके साथ साथ भारत सरकार को भी उससे कुछ इनकम हो पाए। ऐसे में दोस्तों भारत सरकार की जो नई पहल है दोस्तों वो देखने को मिलने वाली है। ऐसे में आप देख भी सकते हो 10 साल पुरानी डीजल कार की अब नो टेंशन, दिल्ली में इलेक्ट्रिक इंजन में होगी कन्वर्ट। यानी कि भारत सरकार अब जो है एक ऐसी टूल किट बनाने जा रही है। अभी तक आपने सुना होगा कि बहुत सारी इलेक्ट्रिक वाहन आने वाली हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल आने वाले हैं, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल तो आने वाले हैं पर वो कॉस्टली हैं, महंगे हैं।
ऐसे में जिन लोगों के पास पहले से डीजल के या पेट्रोल के वाहन हैं, गाड़ियाँ हैं, बाइक हैं, उनको कैसे कन्वर्ट किया जाए, ये सबसे बड़ी बात थी। और इसी को देखते हुए भारत सरकार ने एक कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया था और ये कहा था कि आप जो है भारत के अंदर जो गाड़ी चलती हैं उसके हिसाब से एक ऐसी टूल किट बना दें जो हर एक गाड़ी में फिट हो पाए। तो ऐसे में दोस्तों बहुत बड़ी खबर ये निकल कर आई है कि कंपनी की तरफ से कहा गया है कि जल्द ही जो है तीन चार महीने के अंदर ही भारत में जो है ट्रायल के रूप में दिल्ली के अंदर सबसे पहले इसको परखा जाएगा। और इसके साथ साथ दोस्तों जो नई टूल किट है वो जो आप गाड़ियों में लगाई जाएंगी। तो आपके पास भी अगर कोई ऐसी गाड़ी है जो कि पुरानी हो चुकी है, सड़क पर नहीं चल रही है, तो आप भी electric टूल किट लगवाकर दोस्तों अपनी गाड़ी को जो है electric vehicle बना सकते हैं। आप देख भी पाएंगे दोस्तों इस तरीके से कुछ टूल किट आपको देखने को मिलेगी, जहां पर आपको एक मोटर देखने को मिलेगी, बैटरी देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको रेस भी देखने को मिलेगी, यहाँ पर चैन वगैरह है, सारी चीजें देखने को मिलेंगी। उसके बाद आपकी जो पुरानी बाइक है, बाइक के अंदर से सारी चीजें हटा दी जाएंगी और चीजें हटाने के बाद दोस्तों उसको फिट कर दिया जाएगा। ये इसी हिसाब से जो है कंपनी की तरफ से बनाई गई है ताकि आप किसी भी गाड़ी में जिसको फिट कर सकें और उसके बाद दोस्तों electric vehicle में बदल जाएगी। अब आपको पता है दोस्तों, क्योंकि जब वो electric vehicle में बदल जाएगी तो प्रदूषण वाली कोई बात ही नहीं है, प्रदूषण होना ही नहीं है। और उसके बाद दोस्तों क्योंकि electric vehicle में आपको वो जो है गाड़ी अपनी रजिस्टर्ड करवानी पड़ेगी, ऐसे में कुछ जो टैक्स है दोस्तों वो आपको देना पड़ेगा, वो टैक्स सरकार को भी मिल जाएगा और आपको एक नई गाड़ी मिल जाएगी electric vehicle के रूप में, जो कि आप उसको है लंबे समय तक यूज कर सकते हैं जब तक वो खत्म नहीं होगी। उसके बाद भी अगर दोस्तों कोई दिक्कत आएगी तो आपको सिर्फ और सिर्फ बैटरी ही डलवानी पड़ेगी। फिलहाल बाइक के साथ साथ दोस्तों जो कार हैं उनमें भी दोस्तों आप देख सकते हो इस तरीके की बड़ी मोटर तैयार कर ली गई है और इस तरीके से जो है ये फिटिंग भी हो पाएंगी। तो ये दोनों ही तरीके से दोस्तों फिट हो पाएंगी। इसके साथ साथ भारत के अंदर जो पेट्रोल पंप है वहां पर ये सुविधा भी दी जा रही है कि वहां पर जो है अलग से इन बैटरियों को चार्ज करने के लिए भी पेट्रोल पंप पर जो है electric जो चार्जर स्टेशन है वो बनाए जा रहे हैं। इसके साथ साथ दोस्तों सरकार ने जो है ट्रायल भी किया है। अभी सरकार ने जो ट्रायल किया है उसमें ये देखने को मिला है कि अभी जो electric जो कार में मॉडिफाई किया गया है, किट लगाई गई है, उसमें 100 किलोमीटर दूर तक जो है कार जाती है। ऐसे में सरकार का मानना है कि आप जो है इसके जो 100 किलोमीटर की दूरी है इसको बढ़ाएं, कम से कम 150 से 200 किलोमीटर तक गाड़ी जा पाए। ऐसे में दोस्तों कंपनी जो है और कार्य कर रही है और परिवर्तन कर रही है। इसके साथ साथ जो बैटरीज है उनमें कुछ परिवर्तन किए जा रहे हैं ताकि कोई भी व्हीकल कम से कम दोस्तों वो 100 किलोमीटर और मैक्सिमम 200 से 250 किलोमीटर तक जा सके। ऐसे में लंबी दूरी तक भी आप जा पाएंगे। और सरकार का ये मानना है कि शायद 3-4 महीने के अंदर जो है आम लोगों को जो है इसकी जानकारी मिलनी शुरू हो जाएगी, ऐसा निकल कर आ रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों ये अगर परिवर्तन होता है, आपकी जो पुरानी गाड़ी है वो नई गाड़ी में कन्वर्ट होती है, ऐसी टूल किट बाजार में उपलब्ध हो जाएंगी जो कि मोटरसाइकिल के लिए कहा जा रहा है कि 10 से 15-20 हजार के आसपास, और अगर हम फोर व्हीलर की बात करेंगे तो ये कहा जा रहा है कि कम से कम 1 लाख के आसपास का बजट देखने को मिलेगा और उसके बाद जो है आप अपनी कारों को या मोटरसाइकिल को कन्वर्ट करवा पाएंगे।
तो दोस्तों एक अच्छी पहल है, अगर आपकी गाड़ी भी पुरानी है जहां पर आप उसको घर में खड़ी करके रखते हैं और ये सोचते हैं कि अगर बेचेंगे तो शायद दो तीन हज़ार रुपये ही आपको मिल पाएंगे और कंडीशन अच्छी है तो आप उसको बेच भी नहीं पाते हैं, तो उसमें आप दस पंद्रह हज़ार रुपये और लगाकर जो है उसको मॉडिफाई करा सकते हैं। थोड़ा सा इंतजार करिए, पाँच छः महीने का दोस्तों इंतजार करेंगे और सरकार जब ये नई भारतीय कंपनी की तरफ से टूल किट लाई जाएगी तो ये सस्ती भी होगी और इफेक्टिव भी होने वाली है। फिलहाल दोस्तों इस आर्टिकल पर आपके क्या विचार हैं आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।